तो डियर स्टूडेंट, यदि आप बी ए 5th semester के हैं और आपका सब्जेक्ट political science यानी rajniti shastra है और सेकेंड पेपर की परीक्षा होने वाली है rajniti shastra के लिए, तो आपने सही वीडियो पे क्लिक किया है और सही वीडियो को देखने आए हैं, क्योंकि मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको कहीं और भागने की जरूरत नहीं पड़ेगी, कुछ और क्वेश्चन पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी और ना ही कोई अन्य वीडियो को देखने की आवश्यकता पड़ेगी, क्योंकि आपका जो लक है, आपका जो ठीक है किस्मत है, वो सही जगह आपको लेकर आई है, मतलब कि सही वीडियो को दिखाने के लिए, क्योंकि इस वीडियो में वो सारे क्वेश्चन इंक्लूडेड हैं जो पिछले सालों में कई बार रिपीटेड है और आपके आगामी परीक्षा के लिए कल परसों या फिर जब भी आपकी परीक्षा है उसके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। प्लस एक वीडियो जो है आज की ये महासंग्राम होने वाली है, क्योंकि लगभग लगभग प्रश्न आज की इस वीडियो से ही आपकी परीक्षा में आने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा, क्योंकि हम आपको most important question answer select कराएंगे। उसके बाद आपको हम पीडीएफ भी देने वाले हैं। वो पूरी प्रक्रिया पहले जान लीजिए कि कौन-कौन से प्रश्न आने की संभावना है, उसके बाद पीडीएफ आपको हम बता रहे हैं। ठीक है, पूरा प्रूफ देख लीजिए। आपका जो वर्ष है वो बीए तृतीय वर्ष यानी कि थर्ड, थर्ड ईयर है और आपका जो सेमेस्टर है वो आपका पंचम सेमेस्टर है। ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। पंचम सेमेस्टर में political science सब्जेक्ट है और द्वितीय प्रश्न पत्र का पेपर है जिसका नाम है लोक प्रशासन के सिद्धांत। तो जितने भी प्रश्न होंगे लोक प्रशासन के सिद्धांत से जुड़े होंगे। चलिए आते हैं पीडीएफ क्वेश्चन आंसर पे। तो आज की इस वीडियो का पहला प्रश्न है कि भैया संगठन से आप क्या समझते हैं, इसके मुख्य आधारों का वर्णन कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। संगठन की परिभाषा, संगठन किसे कहते हैं, संगठन से आप क्या समझते हैं, ये सब एक ही प्रश्न है और ये प्रश्न कई बार परीक्षा में रिपीटेड भी हैं। तो ध्यान से सुनेंगे। सामान्य रूप में किसी कार्य का योजनाबद्ध यानी किसी चीज़ को योजना, ठीक है, किसी कार्य की योजना बनाए, ठीक है, योजनाबद्ध रूप ही संगठन है, मतलब कि कोई भी कार्य है अगर आप उसको योजना के रूप में कर रहे हैं तो वही संगठन है। ठीक है, कार्य प्रारंभ करने से पहले उसे समुचित रूप से व्यवस्थित कर लेना ही संगठन कहलाता है। मतलब कि कोई कार्य है, अगर आप उसको करने से पहले अगर आप कोई व्यवस्था बना लेंगे कि भैया ये वाला हमें काम, मान लीजिए कि हमें एक, मान लीजिए एग्जाम्पल के रूप में हम आपको बता रहे हैं, क्या बता दें, ए, बहुत अच्छा एग्जाम्पल बता दे रहे हैं हाँ कि भैया एक मिनट, एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कि आपके घर में शादी है, ठीक है, शादी है, तो उसके बाद उसके उसमें क्या ज़रूरत पड़ेगी भैया, पैसे की ज़रूरत पड़ेगी और मैनेजमेंट की ज़रूरत पड़ेगी, ये सब चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, तो आपके घर में कम से कम पाँच से छः सदस्य या फिर तीन चार सदस्य हैं। ठीक है, तो आप अगर अकेले कोई काम करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा कठिनाई आएगी पैसे कलेक्ट करने में या फिर कोई भी मैनेजमेंट करने में। तो इससे बेटर आपको जितने भी आपके घर में सदस्य हैं, पाँच छः सात आठ, सभी को एक साथ बैठ जाइए। उसके बाद बता दीजिए, आप लोग एक मैनेजमेंट बना लीजिए, मतलब कि एक संगठन बना लीजिए, भाई पाँच छः लोग एक साथ बैठ जाइए। उसके बाद आप कलेक्ट कर लीजिए कि कितना खर्चा लगेगा, क्या क्या हमें मटेरियल, ठीक है, शादी में बनवाना है, फिर कुछ भी करना है, कुछ भी देना लेना, जो भी आप लोग पूरा मैनेजमेंट एक साथ बना लेंगे। उसके बाद उसका कितना खर्चा आएगा वो आपको पूरा का पूरा निकल आएगा, ठीक है, लगभग लगभग और इस तो निकल ही आएगा ना। तो ये एक तरीके से ये होता है संगठन, ठीक है। अगर आप चीज़ उस मतलब कि कोई कार्य करने से पहले, ठीक है, तो वही आपकी शादी से पहले जो आप पाँच छः लोग आपके घर के हैं वो भाई एक पूरा डिटेल बना ले कि शादी है तो घर में कितने खर्चे लगेंगे और कितना मटेरियल बनेगा, कितना लेना है, कितना देना है, ठीक है। तो वो एक तरीके से क्या हो गया, एक तरीके से संगठन ही हो गया, ठीक है। यानी कार्य करने से पहले आप कोई योजना बना रहे हैं, ठीक है, उसको ही हम संगठन कहेंगे। सिंपल सा रूप, ठीक है, सिंपल सी परिभाषा, ठीक है। बाकी इसी तरह आप लोगों के समस्त पूरा का पूरा परिचय दिया गया है। कई विद्वानों के अनुसार इसकी अलग अलग परिभाषा है। मेन पॉइंट हम आपको बता रहे हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। और एग्जाम्पल के रूप में हमने समझाया है। और वहीं पर ऑक्सफोर्ड एक प्रमुख विद्वान है, इन्होंने कहा है कि भैया संगठन को हम कुछ इस प्रकार परिभाषित करेंगे जो कि हम आपको बता रहे हैं। संगठन शब्द का अर्थ किसी वस्तु का सुव्यवस्थित ढांचा बनाना, किसी वस्तु का आकार निश्चित करना तथा उसको कार्य करने की स्थिति में लाना। इस प्रकार संगठन में तीन तत्व निहित हैं। यह किसी कार्य के निश्चित उद्देश्य की पूर्ति के लिए किया जाता है। इसमें सहयोग की भावना होती है तथा यह अनेक व्यक्तियों द्वारा किया जाता है। तो वही मैंने आपको बताया कि भैया एग्जाम्पल शादी वाला मैंने आपको बहुत ही बड़ा दिया। भाई आपके मान लीजिए पापा हैं, दादाजी, चाचा जी, भाई जी हैं, ठीक है, कोई है, फैमिली बहुत लोग हैं, तो भाई थोड़े थोड़े कमाते होंगे, कोई दस, कोई पाँच, कोई बीस हज़ार, ठीक है, तो सब लोगों को पैसा कलेक्ट होगा, ठीक है, और साथ साथ में सब लोग संगठन बनाएंगे भैया ये मटेरियल बनना चाहिए, ऐसे ऐसे होना चाहिए। तो आप लोग क्या करेंगे, वो भाई पहले तो व्यवस्था बनाएंगे ना शादी से पहले ही, तो अगर व्यवस्था बना रहे तो उसे बोलते हैं संगठन। तो सिंपल सी परिभाषा, बहुत ही हार्ड लेवल क्वेश्चन है, इसके आगे आप बना बना के लिख सकते हैं, पूरे आपको नंबर मिलेंगे। क्वेश्चन भी है मोस्ट इंपॉर्टेंट, और उत्तर भी आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत कर दिया, और संगठन की कुछ विशेषताएं हैं जो कि आपके समस्त प्रस्तुत हैं, ध्यान से पढ़ लेंगे, ठीक है। यह विभिन्न व्यक्तियों का समूह होता है, ठीक है, और इसमें भी पूरी जानकारी आप पढ़ लेंगे, ओके, ज़्यादा समय वेस्ट नहीं करेंगे आप सभी का। अगला प्रश्न है कि भैया औपचारिक संगठन तथा अनौपचारिक संगठन में भैया अंतर क्या है, या फिर आप सबसे पहले तैयार करेंगे कि औपचारिक संगठन किसे कहते हैं, फिर तैयार करेंगे कि अनौपचारिक संगठन किसे कहते हैं, उसके बाद दोनों में आप लोगों को अंतर, ठीक है, पढ़ लेना है। तो अंतर हमने आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत कर दिया है। औपचारिक संगठन में यह अधिकार के प्रत्यायोजन के कारण निर्मित होता है, ठीक है, जबकि अनौपचारिक जो संगठन है यह लोगों के सामाजिक प्रतिक्रिया के फलस्वरूप उदय होता है, ठीक है। औपचारिक संगठन में इसके अंतर्गत एवं, ठीक है, इसके अंतर्गत कार्य पर बल दिया जाता है, ठीक है, ध्यान से सुनेंगे, औपचारिक में कार्यों पर बल दिया जाता है, जबकि अनौपचारिक में इसके अंतर्गत लोगों तथा उनके संबंधों पर बल दिया जाता है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। उसके बाद औपचारिक संगठन में यह जानबूझकर निर्मित किया जाता है, ये जानबूझकर निर्मित किया जाता है, जबकि अनौपचारिक जो संगठन यह स्वतः एवं स्वाभाविक रूप से निर्मित हो जाता है, ठीक है, मतलब ये जानबूझ के आप करते हैं और ये ऑटोमेटिक मतलब कि एक स्वाभाविक है कि भैया वो होगा ही होगा, ठीक है।
जैसे कि मान लीजिए कि आपने एडमिशन लिया है तो वो स्वाभाविक है कि आपका एग्ज़ाम तो होगा ही होगा, ठीक है। इसी तरह मान लीजिए एग्जाम्पल, इसी तरह बहुत सारे डिफरेंस यहाँ पर अंतर दिए गए हैं जो कि आपको तैयार कर लेना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो तैयार कर लेंगे, ठीक है, इसका उत्तर ओके। क्योंकि भाई हम आप लोगों का टाइम ज़्यादा वेस्ट करने वाले नहीं हैं, क्योंकि हम जानते हैं आप लोगों के एग्जाम लगे हुए हैं, तो ये नहीं कि हम पाँच घंटे की, दो घंटे की, डेढ़ घंटे की क्लास बना के रख दें, आप लोग इसी में अपना समझते रहें और पता चले एग्जाम की तैयारी भी ना हो पाए पूरी तरह, ठीक है। ओके, अगला क्वेश्चन भैया कह रहा है कि आधुनिक राज्य यानी कि आधुनिक जो राज्य है इसमें लोक प्रशासन जो है उसका क्या महत्व है भैया, उसके बारे में बताइए। तो लोक प्रशासन में दो शब्दों, लोक जिसका मतलब होता है पब्लिक तथा प्रशासन का मतलब होता है एडमिनिस्ट्रेशन का समावेश है, ठीक है। प्रशासन का सामान्य अर्थ प्रबंध करना है। प्रशासन को सभ्यता का मूल स्रोत कहा जाता है। प्रशासन समाज की प्रथम आवश्यकता है, यानी कि कोई भी समाज है इसमें प्रशासन का होना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है, तभी कोई चीज़ नियम कानून, ठीक है, एक स्टेप बाय स्टेप चल पाएंगी, ओके। वरना कोई लड़ाई करता है, कोई दंगा करता है, कोई यहाँ जाता है, कोई वहाँ कुछ गलत करता है, तो समाज में प्रशासन का होना आवश्यक है, जो एक तरीके से बोल सकते हैं कि सही राह और मैनेजमेंट, ठीक है, का कार्य करता है प्रशासन। तो इसके कुछ लक्षण हैं जो आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत हैं, जो कि आपको तैयार कर लेना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट कैटेगरी का क्वेश्चन है और तैयार कर लेंगे। उत्तर आपके समक्ष प्रस्तुत है। ज़्यादा हम आप लोगों का टाइम नहीं लेंगे क्योंकि आप लोगों को मालूम भैया हम ज़्यादा क्वेश्चन, देखिए इस समय आप लोगों के एग्जाम लगे हैं तो हम क्वेश्चन पे अगर ज़्यादा फोकस करेंगे, एक ही क्वेश्चन के पता चलेगा कि दो घंटे की वीडियो हो जाएगी, पता चलेगा तीन ही से चार क्वेश्चन <laughs> हो पाए हैं, ठीक है। तो इसलिए बेसिक सा परिचय हमने दे दिया, महत्वपूर्ण प्रश्न है, तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रबंध के अर्थ एवं कार्य की विवेचना कीजिए, ठीक है। तो प्रशासन और संगठन की तरह प्रबंध भी एक व्यापक शब्द है। आधुनिक युग में प्रशासन की जटिलता, यानी कि जो करंट समय है, ठीक है, इसमें प्रशासन की जटिलता और व्यापकता के कारण लोक प्रबंध का अध्ययन अत्यंत आवश्यक हो गया है। मतलब कि लोगों जाने, लोग इसको समझें, ठीक है, ठीक है, प्रशासन को और लोक प्रबंध को, लोक प्रबंध का अध्ययन करें, इसके बारे में जाने, ये बहुत ही कंपलसरी हो गया है, ठीक है। प्रबंध निश्चित कार्यों को मिलाकर बनी एक प्रक्रिया को कहते हैं। मतलब कि जो प्रबंध होता है एक निश्चित जो कार्य होते हैं उसको मिलाकर एक प्रोसेस होता है, उससे बनता है, ठीक है। जो लोग इन कार्यों को संपन्न करते हैं वे प्रबंधक कहलाते हैं। मतलब कि एक होता है कि भैया प्रक्रिया मिलकर बनती है और फिर उस प्रक्रिया को जो लोग उस प्रक्रिया में जो भी कार्य होते हैं, ठीक है, उनको संपन्न कराते हैं या फिर करते हैं, उनको प्रबंधक कहा जाता है, ठीक है। कार्यों का संपादन प्रबंधन है, कार्यों का संपादन प्रबंध है या साधनों का कार्यकारी स्वरूप है। इसमें प्रयत्नों का महत्व है, लेकिन कार्य स्वयं में प्रबंध नहीं है। कार्य को करना प्रबंध है, प्रबंध का कार्य स्वयं कार्य नहीं है, वरना दूसरों से कराना है।
ठीक है, इसका मतलब ये हुआ, प्रबंध का मतलब प्रशासन ही होता है, ठीक है, प्रबंध का सिंपल सा प्रशासन होता है। तो लेकिन कार्य स्वयं में प्रबंध नहीं, मतलब कि जो कार्य है वो स्वयं में प्रशासन नहीं है, कार्य को करना प्रबंध है, मतलब कि कार्य को करना ही प्रशासन है। प्रबंध का कार्य स्वयं कार्य करना नहीं, मतलब कि दूसरों से एक तरीके से बोल सकते हैं कार्य को करना प्रबंध है, और प्रबंध का जो कार्य होता है वो स्वयं कार्य करना नहीं है, वरन दूसरों से कराना है, ठीक है। मतलब कि एक तरीके से बोल सकते थे, बोल सकते हैं कि आप सभी ध्यान से सुनेंगे, आपको इस तरह समझ सकते हैं कि कार्य को, ठीक है, करना प्रबंध है। ध्यान सुनेंगे, कार्य को करना प्रबंध है, लेकिन प्रबंध का कार्य स्वयं करना नहीं है और ना ही दूसरों से कराना है, ठीक है। ये रहा इसका मतलब। और इसकी जो परिभाषा अलग-अलग जो विद्वान उनके अनुसार अलग-अलग प्रस्तुत है, आप पढ़ लेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि भैया लोक प्रशासन एक कला है, तो उसके बारे में आपको बताना है, ठीक है। तो मतलब कि लोक प्रशासन के बारे में इस प्रकार आप लिखेंगे कि कला व्यवस्थित अभ्यास है, ज्ञान को यथार्थ जीवन में, ठीक है, व्यवहृत करना कला है। कला का अपना कौशल होता है, यानी कि कला का अपना खुद स्किल्स होती है, ठीक है, कुछ उसमें नॉलेज होती है, जानकारी होती है, स्किल्स, और वह व्यवस्थित ढंग से व्यवहार में आती है, ठीक है। अगर मान लीजिए कोई कला है आपके अंतर्गत, ठीक है, तो अगर कला है तो आप कैसे उसको ग्रहण करेंगे, ठीक है। कहीं आप जाए होंगे, कोचिंग किए होंगे, स्किल ग्रहण किए होंगे, ठीक, कौशल, स्किल का मतलब हिंदी में होता है कौशल, ठीक है। तो कहीं ना कहीं स्किल आपने कोचिंग से, सेंटर से या फिर कहीं से जाके लिए होंगी, तभी तो आप उसको कर पाएंगे, तभी तो आप कला कर पाएंगे, कोई भी कला हो, ठीक है, किसी भी क्षेत्र में। तो उसी से संबंधित क्वेश्चन है, हमेशा नहीं आता लेकिन कभी कभार प्रश्न आ जाता है, तो आप पढ़ सकते हैं और बाकी आपकी इच्छा तो इग्नोर भी कर सकते हैं इस प्रश्न को। लेकिन लोक प्रशासन की परिभाषा जरूर तैयार करके जाएंगे। ये क्वेश्चन कह रहा है कि लोक प्रशासन की कला से संबंधित है, ठीक है, तो ये कभी कभार आता है, लेकिन लोक प्रशासन किसे कहते हैं, लोक प्रशासन की परिभाषा, लोक प्रशासन का अर्थ, लोक प्रशासन की विशेषताएं, ठीक है, ये कॉमन क्वेश्चन होते हैं जिनको आपको तैयार कर लेना है, गारंटी वाले क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे, ठीक है। बजट, बजट शब्द जो आपके मतलब कि दुनिया में जितने भी इंसान हैं सबसे संबंधित है बजट, ठीक है, ना कि कोई कंपनी, ना कि कोई फैक्ट्री, ना कि सरकार, किसी एक इंडिविजुअल नहीं कह सकते किसी एक इंसान से संबंधित है। बजट हर इंसान से संबंधित है, हर कंपनी से संबंधित है, हर फैक्ट्री से, कुछ एनीथिंग कुछ भी है, सभी से संबंधित है बजट, ठीक है। तो इससे आप क्या समझते हैं, बजट निर्माण के प्रमुख सिद्धांतों के बारे में बताइए। तो चलिए जानते हैं इसका उत्तर। बजट शब्द फ्रेंच भाषा के शब्द बजट से निकला, इस बात को ध्यान रखें। जैसे आपको कोई पूछे कि भैया बजट शब्द है ये किसका मतलब क्या है, तो आप सिंपल सा उत्तर लिखेंगे कि जो बजट शब्द है ये फ्रेंच की एक भाषा है जिसका नाम है बुजट, उसी से निकला है, जिसका अर्थ है चमड़े का थैला या झोला। सन 1733 में ब्रिटिश वित्त मंत्री सर रॉबर्ट वालपोल ने अपने वित्तीय प्रस्तावों से संबंधित कागज संसद के सामने पेश करने के लिए एक चमड़े के थैले में से निकाला था, निकाला तो उनका मजाक उड़ाते हुए बजट खोला गया।
ठीक है, खोला गया नामक एक पुस्तिका प्रकाशित की गई। उसी समय से बजट शब्द का प्रयोग सरकार की वार्षिक आय व्यय के वितरण के लिए किए जाने लगा, ठीक है। बजट खोला गया एक पुस्तक बनी, ठीक है, एक पुस्तक है बजट खो, खोला गया, ठीक है, नाम है कि पुस्तक मार्केट में प्रकाशित हुई, ठीक है। और उसी समय से जो बजट है ये सरकार की जो वार्षिक आय व्यय होती है उसके लिए यूज किया जाने लगा, ना कि सिर्फ सरकार के, बल्कि आप अगर मान लीजिए कोई कंपनी खोले, फैक्ट्री खोले, तो आपके भी उससे संबंधित है, ठीक है। मान लीजिए कि आप कोई नौकरी करते हैं, ठीक है, या फिर आपने कोई बिजनेस स्टार्ट किया है, तो बिजनेस में आप लोग क्या करेंगे, बिजनेस में ये तो कहेंगे भैया हमने एक लाख या दो लाख के बजट से, ठीक है, बजट बनाया है और उसी बजट से हमने बिजनेस स्टार्ट किया है। उसके बाद जब एक साल कंप्लीट होता है, जो फाइनेंशियल ईयर चलता है, ठीक है, कब से कब चलता है, ठीक है, एक, ठीक है, एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक ये फाइनेंशियल ईयर चलता है, ठीक है। जो जिसको फाइनेंशियल रुपये पैसे वाले में जाना जाता है वो नया साल बोला जाता है। ध्यान से सुनेंगे, इकतीस मार्च से लेकर, ठीक है, नया साल तो आने वाला आप सभी जानते हैं, लेकिन जो फाइनेंशियल नया वर्ष है, नया साल है, वो इकतीस ओ सॉरी हाँ, एक अप्रैल से इकतीस मार्च चलता है, ठीक है, एक अप्रैल से इकतीस मार्च चलता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो इस बीच में मतलब कि एक अप्रैल से लेकर इकतीस मार्च के जब लास्ट मंथ आ जाता है तो उसमें कैलकुलेट किया जाता है कि भैया हमने एक लाख बिजनेस में लगाया था तो हमें इस बिजनेस में कितना लाभ हुआ, कितना हानि हुई, कितना हमारा पैसा बजट हुआ, कितना खर्चा हुआ, इससे हमें कुछ लाभ हुआ या फिर नहीं हुआ, तो ये कैलकुलेट किया जाता है, ठीक है। तो उसी को बोला जाता है बजट, सिंपल भाषा में। बाकी आपके अनुसार आप पढ़ लीजिएगा, वो भी परिभाषा है, ध्यान रखेंगे। बजट पर संसद द्वारा नियंत्रण हेतु अपनाए गए उपायों के बारे में बताना है। कभी कदार ये भी आ जाता है, लेकिन इंपॉर्टेंट है भैया, बजट से जुड़ा क्वेश्चन तो फंसेगा, क्योंकि फाइनेंस से जुड़ा क्वेश्चन है और लोगों को फाइनेंस के बारे में नॉलेज होनी चाहिए, बेसिक चीज़ें। तो सिंपल सा प्रश्न है कि फंसेगा जरूर। विकासशील देशों में लोक प्रशासन की उभरती समस्याओं पर प्रकाश डालिए। मतलब कि जो हमारे विकासशील देश बहुत सारे हैं, या फिर खास करके आप लोग भारत के ले लीजिए, भारत का बात हो रही है, तो उसमें प्रशासन की जो समस्याएँ निकल के आ रही है बहुत सारे तरीके की, वो आपको बताना है, ठीक है। तो पहले तो आपको यहाँ पर पढ़ लेना है कि तीसरी दुनिया के देशों को, ठीक है, तीसरी दुनिया के देशों को विकासशील देश माना जाता है। वे विकास की ओर अग्रसर है। एशिया, अफ्रीका और दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के प्रायः सभी देश विकासशील हैं, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया और जापान को छोड़कर दक्षिणी गोलार्ध के सभी देश विकासशील हैं। इन विकासशील देशों में लोक प्रशासन की कई समस्याएं हैं, जिसके कारण वे अपने प्रशासनिक क्षमता का प्रदर्शन नहीं कर पा रहे। मतलब इनके पास भैया विकासशील जो है ना, जो प्रशासन है, इसकी बहुत सारी समस्याएं हैं, जो कि समस्याएं कुछ आप लोगों के समक्ष निम्नवत है, जो कि हम बता रहे हैं। पहली जो समस्या प्रशासनिक संरचना का अभाव है, जिसमें ये होता है कि विकासशील एवं गरीब देशों में प्रशासनिक संरचना का अभाव है, मतलब एक पैटर्न नहीं बनाया जाता, एक संरचना नहीं बनाई जाती कैसे वर्क करना है, ठीक है। प्रशासन राजनीति के प्रशासन राजनीति से तटस्थ नहीं है, उनमें राजनीति हस्तक्षेप होता रहता है, जिसके कारण कोई महत्वपूर्ण निर्णय लेने में असुविधा होती। मतलब कि एक राजनीति जो होनी चाहिए कि भैया एक सरकार हो और सरकार वो सभी योजनाओं को लॉन्च करे, उसी के हिसाब से जो आम पब्लिक उसका लाभ ले और वो कंटिन्यू चलता रहे। तो ये चीज़ें नहीं होती है, ठीक है, तब समस्याएँ आती है। दूसरी समस्या प्रशासकीय नेतृत्व का अभाव, भ्रष्टाचार। मान लीजिए भ्रष्टाचार का मतलब यह हुआ कि कोई सामान मान लीजिए कि कोई आप लोग काम कराने गए, मान लीजिए आपने, ठीक है, अपना मान लीजिए एग्जांपल के लिए आपने इनकम सर्टिफिकेट तो सुना होगा, आय जात निवास, नाम तो सुना होगा ना, आय जात निवास सुना है ना। अगर मान लीजिए आपको इसको बनवाना है तो बनवाना है तो इसके लिए क्या होता है ना कि कुछ तहसील ब्लॉक स्तर पे कुछ जो हमारे लेखपाल और प्लस सेक्रेटरी होते हैं, ठीक है, तो उनके माध्यम से उस पर रिपोर्ट लगता है, ठीक है। तो होता है क्या, बहुत लोगों को बहुत जल्दी उसकी ज़रूरत होती है, ठीक है। मान लीजिए किसी की वैकेंसी नौकरी लग, मतलब कि नौकरी में लगाना है फिर किसी में, तो उसमें ये होता है कि लोग चाहते हैं कि हमको जैसे आज हमने फॉर्म भरा है तो हमको कल या परसों तक हर हाल में मिल जाए, लेकिन जो सिस्टम है, सिस्टम के अकॉर्डिंग वो पंद्रह दिन के भीतर आता है, ठीक है, कम से कम एक हफ्ते तो लग ही जाते हैं। तो कोई गया भाई इंसान, वो जल्दी कराना चाह रहा है काम, तो उसके लिए क्या होगा, वहाँ पर घूस चलेगी, ठीक है। तो घूस चलेगी तो सिंपल सी बात है कि भ्रष्टाचार तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा भैया। उस तरह नॉर्मली सौ रुपये लगते हैं, आप वहाँ पर जाएंगे, बोलेंगे कि सर हमारा करा दीजिए, तो वो बोलेगा भैया कुछ पैसे, तो वहीं पर आप देंगे भैया एक सौ दो सौ बढ़ा के देंगे कि आपका काम हो रहा है, तो भ्रष्टाचार ही वो तो हो रहा है, ठीक है। ओके, इसी तरह के बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, एक ही नहीं है, बहुत तरीके के एग्जाम्पल हैं। अगला है प्रशासन का विदेशी प्रतिमान, गरीबी एवं बेरोजगारी, ये कुछ समस्याएं हैं जो कि आपको ध्यान रखना है। पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार आया है। नौकरशाही बहुत ही हार्ड लेवल का क्वेश्चन है, जहाँ तक मुझे जानकारी है पिछले सालों में कई बार रिपीटेड क्वेश्चन है। नौकरशाही पर मैक्स वेबर के विचार, नौकरशाही के बारे में आप अच्छे से तैयार कर लेंगे। प्रश्न उत्तर दोनों समस्त है आप सभी के, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन टॉप लेवल का है, ठीक है। अगला भी प्रश्न कई बार आ चुका है कि क्या राजनीति विज्ञान एवं लोक प्रशासन एक दूसरे के पूरक है, ये पिछले साल भी क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, ध्यान से इसको तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन उत्तर आपके समस्त है, ओके। अगला प्रश्न है कि नाम मात्र और वास्तविक कार्यपालिका के बीच क्या अंतर, ये कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, लेकिन जो इसका उत्तर बेसिक एकदम सिंपल शब्दों में लिखा है। एक तरफ नाम मात्र की कार्यपालिका है, दूसरी तरफ वास्तविक कार्यपालिका है, ठीक है। इसमें ये होता है कि नाम मात्र की कार्यपालिका शक्ति राज्य के प्रमुख में निवास करती है, जबकि वास्तविक कार्यपालिका, ये वास्तविक कार्यपालिका शक्ति प्रधान मंत्र के नेतृत्व में मंत्रिपरिषद में निवास करती है। तो इसी तरह सिंपल सा सिंपल अंतर है, पढ़ लीजिएगा बिल्कुल आसान भाषा में, ठीक है। वैसे भी आप लोग फिफ्थ सेमेस्टर में तो फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ का पेपर देख कर आएंगे तो एक्सपर्ट तो ही हो, हो ही गए होंगे, ठीक है। प्रशासन में पारदर्शिता, प्रशासन में पारदर्शिता का मतलब आप लोग समझ रहे हैं कि मतलब कोई चीज़ इस पार से उस पार दिख जाए, मतलब कि एक अच्छे आचरण वाला जो कर्मचारी हैं, जो अधिकारी हैं, उनका नेचर चरित्रवान हो, मतलब एक अच्छा नेचर हो, वो सही से व्यवहार करे और किसी भी चीज़ के लिए वो घूस न ले, समय रहते कोई काम कर दे। मान लीजिए कोई आप कराने काम गए हैं, मान लीजिए कोई भी काम कराने गए, चाहे आप मान लीजिए कोई आप मान लीजिए आप ब्लॉक गए हैं या फिर आप लोग तहसील गए हैं, ठीक है, तो वहाँ के जो लेखपाल, सेक्रेटरी, ठीक है, डीएम, एसडीएम, तहसीलदार, जो भी वहाँ के, ठीक है, एम्प्लॉय रहते हैं, आप कोई काम करने के लिए गए और आपने निवेदन किया और आपका काम वो समय रहते कर दिए और उसके बदले उन्होंने आपसे कोई पैसा नहीं लिया, ठीक है, तो ये एक क्या हो गया, पारदर्शिता हो गई, मतलब कि मतलब कि सिंपल सा आपका काम कर दिया, उसके बदले उन्होंने कोई भी पैसा चार्ज नहीं किया और आपका काम समय रहते हो गया, तो ये क्या हो गया, आर पार हो गया। वहीं पर अगर पैसे लें तो पारदर्शिता कहाँ रह जाएगी, तो उसमें पारदर्शिता इस बार दिखेगा कहाँ, ठीक है, तो उसमें भैया पैसा लग जाएगा ना, तो आप लोग वहाँ पर एक प्रश्न खड़ा कर देंगे भैया इसमें पारदर्शिता नहीं, मतलब कि आसान चीज़ नहीं है, इसमें पैसे लगेंगे, समय लगेगा, तभी भी होगा, तभी ये कार्य होगा। तो ये एग्जाम्पल है बेसिक सा, इसी से संबंधित पूरा का पूरा उत्तर है, आप तैयार कर लेंगे तो खुद ही समझ जाएँगे, ठीक है। और लोक संपर्क क्या है ये भी कभी आता कभी नहीं आता, तो आप पढ़ भी सकते, इग्नोर भी कर सकते बेशक, ठीक है। और पूरा उत्तर आपके समस्त है। प्रशासन में भ्रष्टाचार के कारण, मतलब कि जो प्रशासन में भ्रष्टाचार बहुत होते हैं, चाहे वो आपका पुलिस हो, ठीक है, यानी कि राजस्व के हो, चाहे केंद्र के हो, ठीक है, या फिर कोई भी डिपार्टमेंट हो, ठीक है, उसमें भ्रष्टाचार जो होता है उसका क्या कारण है उसके बारे में बताइए। तो शासकीय भ्रष्टाचार एक जटिल समस्या है, यह सामान्य रूप में देश की सभी शासन व्यवस्थाओं में प्रचलित है। इसके अनेक तत्व हैं, सामाजिक, आर्थिक, प्रशासनिक एवं न्यायिक उत्तरदायी। प्रायः लोभ इसका सामान्य कारण है, लेकिन यही एकमात्र कारण नहीं है। निर्धनता, सत्ता, संपत्ति एवं स्थिति भी इसके कारण माने जाते हैं, लेकिन इनके मध्य कोई विभाजक रेखा खींचना कठिन है। तो प्रशासन में भ्रष्टाचार का मतलब हम आपको सिंपल सा एक उदाहरण जो कि मैंने खुद ही पर्सनली देखा भी, मैंने सुना भी हो, तो उसको मैं आपको बता दे रहा हूँ। बहुत ही अच्छी बात है और बहुत बड़ा एग्जाम्पल है प्रशासन में भ्रष्टाचार का कारण। ये भाई आपके सामाजिक कारण भी हो सकते हैं, आर्थिक और भी फाइनेंशियली कई भी सारे कारण हो सकते हैं, ठीक है। तो इसमें मैं आपको बता दूँ, प्रशासन क्या पैसा नहीं लेता, बिल्कुल लेता। मैं आपको बता दूँ कि अभी हमारे यहाँ पर <clears throat> पड़ोस के एक विलेज है, उसमें एक मामला हुआ था कि एक लड़की और एक लड़का, ठीक, उसके बीच कुछ मामला था और लड़के ने कुछ उससे मतलब कि गलत व्यवहार किया, तो उसने उस तो अपने उसने घर पे बताया, उसके बाद कंप्लेन हुई, कंप्लेन होने के बाद फिर भाई लड़के को पुलिस ले गई, पुलिस लेके के बाद वो एक दो महीने रहा, ठीक है। जबकि उसकी जो भाई आप लोगों को मालूम है कि अगर लड़की लड़का मतलब लड़का जब लड़के पे छेड़खानी करता तो उसके लिए बहुत बड़ी सज़ा होती है, ठीक है। ठीक है, तो सज़ा तो हो गई, ठीक है, होने के बाद उसमें क्या क्या करा गया आपको मालूम है? उसमें कुछ रियायत दी गई कि हाँ भाई आप अगर इतना पैसा डालेंगे तो आपका जो है वो आसानी से छूट जाएगा, ठीक है, ओके। तो भाई इतना ज़्यादा कास्ट मतलब पैसे इतने ज़्यादा थे कि वो पे नहीं कर सका था, मतलब कि पे कर पाना इम्पॉसिबल था। लेकिन आप सभी को मालूम कि यदि अगर कोई लड़की के साथ कोई मामला हो जाता है, ठीक है, तो उसमें बहुत ही स्ट्रॉन्ग जो कानून है वो बहुत ही मतलब कि इसके प्रति जो सरकार है वो बहुत ज़्यादा, ठीक है, फोकस करती है कि किसी के साथ इस तरह का व्यवहार ना हो, ठीक है। उस पर ज़्यादा मतलब कि अगर मान लीजिए धारा एक लगनी हो तो उस पर दस धारा लग जाती है, ठीक है। तो उसका क्या हुआ कि हम तो हम लोग सोच रहे हैं कि भाई गया दो चार दस पंद्रह साल को गया, ये भाई लड़की छेड़खानी का मामला है तो ऐसे सिंपल सी बात है गया। लेकिन क्या हो गया, वो विद इन वन मंथ, ठीक है, उसने उसने खुद मुझसे पर्सनली बताया, ठीक है, उसने कहा कि भैया डेढ़ लाख रुपए लगे थे, हम एक महीने जेल में रहे, उसके बाद हम बाहर आ गए, हमने मतलब कि कुछ चार्ज उसमें पुलिस खाए और कुछ उसमें जज खाए, कुछ वकील खाए, उसके बाद मामला शांत हो गया। तो ये भ्रष्टाचार ही तो है, ठीक है। उसको सज़ा कहीं दस साल की, कहीं वो एक ही महीने में पैसा देकर वापस आ गया, भ्रष्टाचार है। इसी तरह के बहुत सारे इसमें क्वेश्चन है। नियोजन से आप क्या समझते हैं, सारे के सारे क्वेश्चन आप सभी के एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉप लेवल के हैं और कई बार परीक्षा में रिपीटेड हैं। और इसके अलावा एक और भी पीडीएफ है, उसको भी हम आपको देंगे और ये पीडीएफ देंगे, दोनों को तैयार कर लेंगे, गारंटी आपको परीक्षा में कोई भी फेल नहीं कर सकेगा। ये पीडीएफ और एक और पीडीएफ है, उसको भी दे देंगे, दोनों महासंग्राम वीडियो की पीडीएफ है। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, Telegram व्हाट्सएप पे ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पर मैसेज कर दीजिएगा, हम आपको दे देंगे। बाकी कल जो पेपर हुआ था उसमें सारे के सारे क्वेश्चन मेरे द्वारा बताए गए आए थे, आप लोग खुद ही जानते हैं जिन्होंने पेपर दिया होगा। जय हिंद।